Hello and welcome friends, welcome to Pharmaveda Gyan. तो आज हम बात करेंगे डिटेल में AIIMS में जो नया रिक्रूटमेंट निकाला गया है, तो नंबर ऑफ पोस्टों की हम बात करेंगे, सिलेक्शन प्रोसेस किस तरीके से रहने वाला है, जो आपका सिलेबस है वो किस तरीके से रहेगा और जो एग्ज़ाम पैटर्न रहेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर किस तरीके से जो है पूछे जाते हैं AIIMS में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जो नंबर ऑफ पोस्ट आप लोग देख सकते हैं, इसमें आपकी जो पोस्ट रहेगी ग्रुप वाइज रहेगी, आपका पे स्केल, क्वालिफिकेशन और नंबर ऑफ पोस्टें कितनी रहेंगी। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि कौन-कौन सी पोस्टें रहने वाली हैं, क्वालिफिकेशन इसमें क्या रहेंगी, ठीक है। तो नंबर ऑफ पोस्ट आप लोग देख सकते हैं। सबसे पहली जो पोस्ट रहेगी वो आपकी लॉ ऑफिसर की रहेगी, डाइटिशियन की पोस्ट रहेगी, ठीक है। तो इसमें आप लोग देख सकते हैं असिस्टेंट स्टोर ऑफिसर की भी जो है आपको वैकेंसी इसमें देखने को मिलेगी, ठीक है। तो रेडियोलॉजिस्ट की वैकेंसी दिखेगी, बायोमेडिकल इंजीनियर, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बायोमेडिकल इंजीनियर, लीगल असिस्टेंट की वैकेंसी आपको दिखेगी, मैटरनरी चाइल्ड वेलफेयर ऑफिसर की जो है आपको यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिलेंगी। तो ज़्यादातर इसमें मेडिकल से रिलेटेड वैकेंसी आपको दिखेंगी। मेडिकल रिकॉर्ड ऑफिसर, ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके बाद है मेडिको सोशल वर्कर, तो ये आपकी जो इसमें एज लिमिट है वो आप देख सकते हैं 18 से लेके 35 ईयर्स तक रहेगी। तो मल्टी रिहेबिलिटेशन वर्कर की जो है इसमें वैकेंसी आपको दिखेगी। इसके बाद पी ए सी एस एडमिनिस्ट्रेटर की जो है वैकेंसी रहेगी। इसके बाद आप देख सकते हैं सोशल वर्कर, इसके बाद जो आपकी स्पीच, जो आपकी पैथोलॉजिस्ट रहती हैं, इसमें जो है आपको वैकेंसी दिखेगी। स्टोर कीपर की भी इसमें जो है आपको वैकेंसी रहेगी, जो कि काफ़ी अच्छी पोस्ट है इस बार जो है स्टोर कीपर की आई हुई है। टेक्निकल ऑफिसर डेंटल और टेक्निकल जो आपका रहेगा डेंटल टेक्निकल, उसकी भी जो है आपको वैकेंसी रहेगी। टेक्निकल ऑफिसर की रहेगी और आपका हॉस्टल वार्डन की है, जूनियर वार्डन हाउस कीपर की वैकेंसी रहेगी, लैब अटेंडेंट ग्रेड 2 की इसमें आपको वैकेंसी दिखेगी, लोअर डिवीज़न क्लर्क जो कि आप देख सकते हैं। इसके बाद आपका मेडिकल रिकॉर्ड टेक्नीशियन, तो इसमें जो आपकी काफ़ी अच्छी जो है क्वांटिटी में आपकी वैकेंसी जो है रिलीज़ हुई है, तो उस पर भी हम डिटेल पर बात करेंगे। मॉड्यूलर की जो है आपकी वैकेंसी रहेगी। इसके बाद आपका ऑफिस जो आपकी एम टी एस जिसे हम कहते हैं मल्टीटास्किंग स्टाफ, उसकी भी जो है आपको वैकेंसी रहेगी। साथ में आप देख सकते हैं जो आपकी Pharmacist ग्रेड 2 की वैकेंसी भी जो है आपको इसमें देखने को मिलेगी। stenographer की है, अपर डिवीज़न क्लर्क की भी जो है इसमें वैकेंसी रहेगी। तो टोटल वैकेंसीज आपने देख ली, अभी और हैं। अकाउंटेंट ऑफिसर की जो है आपको वैकेंसी रहेगी। स्टाफ जो चीफ नर्स ऑफिसर रहती हैं, इनकी भी जो आपको इसमें वैकेंसी देखने को मिलेंगी। नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की जो है आपको वैकेंसी इसमें दिखेगी। रजिस्ट्रार की जो है वैकेंसी रहेगी। सीनियर जो आपका प्रोक्योरमेंट जो आपका स्टोर ऑफिसर रहता है उसकी वैकेंसी रहेगी, स्टोर ऑफिसर की इसमें आपको वैकेंसी रहेगी। और जो आपका लाइब्रेरी जो लाइब्रेरियन होते हैं सिलेक्शन ग्रेड की जो है आपको वैकेंसी देखने को मिलेंगी। इसके बाद है चीफ मेडिकल रिकॉर्ड ऑफिसर की भी जो है ये ग्रेड वन, तो काफ़ी अच्छी ये पोस्ट रहेंगी। चीफ डाइटिशियन की पोस्ट रहेगी। सिविल मेडिकल ऑफिसर सर्वेंट जो आपकी ऑफिसर है वो आपको देखने को मिलेगा। तो ये आप देख सकते हैं मेडिकल सोशल सर्विस ऑफिसर की भी जो है वैकेंसी रहेंगी। तो ये आपकी जो है इंजीनियर के बाद जो आपका एग्जीक्यूटिव इंजीनियर की पोस्ट रहेगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो आपकी रहेंगी। तो डिप्टी चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर की रहेगी, प्रिंसिपल प्राइवेट सेक्रेटरी की, सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की जो है आपको पोस्ट देखने को मिलेंगी, सिक्योरिटी ऑफिसर की और senior sanitary officer, sanitary officer, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो काफ़ी ज़्यादा इसमें पोस्टर रहेंगी। चीफ Pharmacist की भी जो है आपको वैकेंसी देखने को मिलेंगी, सीनियर Pharmacist की रहेगी। और इसके बाद है असिस्टेंट इंजीनियर, ठीक है। तो ये आपकी वैकेंसी रहेंगी। और जो लास्ट रहेगी वो आपकी सीनियर मैकेनिकल जो आपका इंजीनियर और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर रहते हैं उसके रिगार्डिंग जो है वैकेंसी रहेंगी। तो ये पूरी वैकेंसी आपने देख ली। अब एक एक करके हम डिटेल पर बात करेंगे कि किस तरीके से इसमें एलिजिबिलिटी कंडीशंस और जो है नंबर ऑफ़ पोस्टें आपकी रहेंगी। तो सबसे पहली पोस्ट आपकी लॉ ऑफिसर की है, ग्रेड ए की वैकेंसी रहेगी, जो आपकी पे स्केल रहने वाला है इसमें थर्टी नाइन थाउजेंड तक रहेगा। जो इसमें क्वालिफिकेशन है ग्रेजुएशन इन लॉ इक्विवेलेंट रहेगा, जिसमें कि आपका एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है, जो कि छः साल का रहेगा। नंबर ऑफ पोस्ट है आपकी एक ही इसमें आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद जो है डाइटिशियन की पोस्ट रहेगी, जिसमें कि जो क्वालिफिकेशन है एमएससी आपका होना कंपलसरी है, जो कि होम साइंस से हो सकता है, क्लिनिकल न्यूट्रिशन से हो सकता है, डाइटिशियन से हो सकता है, food science, food service management से हो सकता है, और ये सारी चीज़ें आपकी रहेंगी। तो इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन के साथ आपका तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो कि दो सौ बेड का हॉस्पिटल आपका जो है क्वालिफिकेशन में रहेगा। टोटल पोस्ट आपकी ट्वेल्व रहेंगी, जिसमें कि जनरल की एट पोस्ट है, ओबीसी की तीन पोस्ट है और एससी की एक पोस्ट रहेंगी। इसके बाद असिस्टेंट स्टोर ऑफिसर की जो कि एक पोस्ट रहेगी, जिसमें कि आपका ग्रेजुएशन होना कंपलसरी रहेगा। इसके बाद आप देख सकते हैं जो आपका ऑडियोलॉजिस्ट है, जिसमें कि सिर्फ एक पोस्ट रहेगी। तो इसमें जो क्वालिफिकेशन है बैचलर डिग्री है वो आपका होना चाहिए एडोलॉजी और स्पीच लैंग्वेज में। इसके बाद बायोमेडिकल इंजीनियर, जिसमें कि एक पोस्ट आपकी रहेगी। लीगल असिस्टेंट की भी जो आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, जो कि आपका लॉ से रिलेटेड रहेगा। इसके बाद आपका जो है maternity and child welfare officer की जो है वैकेंसी रहेगी, जिसमें कि आपका डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए। साथ में आपका जो है वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए डिग्री वाले के लिए, और डिप्लोमा वाले के लिए दो साल का जो है एक्सपीरियंस होना कंपलसरी रहेगा। मेडिकल रिकॉर्ड ऑफिसर की जो वैकेंसी रहेगी इसमें आपका जो है बैचलर डिग्री होना चाहिए साइंस स्ट्रीम से, साथ में जो आपका मेडिकल रिकॉर्ड में जो है आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए, और जो आपका एक्सपीरियंस रहेगा पाँच साल का रहेगा, जो कि दो सौ बेड का हॉस्पिटल या क्लिनिकल इंस्टीट्यूट में होगा, ठीक है। इसके बाद जो आपका मेडिको सोशल ऑफिसर, जिसमें कि आपका जो क्वालिफिकेशन है M A social worker, M S W specific जो आपका मेडिकल सोशल वर्क से आपका होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपकी पोस्टें रहेंगी। इसके बाद हम जो ज़्यादा पोस्टें हैं वो आप देख सकते हैं। अभी आप जो ये पूरी डिटेल है इसको मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा। तो वहाँ तो स्टोर कीपर की भी जो आपको वैकेंसी देखने को मिल रही होगी, जिसमें कि एटीन से लेकर थर्टी फाइव ईयर्स तक के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी की बात करें तो थर्टी फोर थाउजेंड तक आपकी सैलरी रहेगी। क्वालिफिकेशन डिग्री आपके पास होनी चाहिए और पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री, डिप्लोमा कुछ भी आपका मतलब होना चाहिए। साथ में बैचलर डिग्री होनी चाहिए material management from recognised university, या फिर आपका तीन साल का एक्सपीरियंस होना रहेगा, ठीक है। तो इन दोनों में से आपका एक चीज़ होना चाहिए या फिर आपकी डिग्री होना कंपलसरी रहेगा। नंबर ऑफ पोस्ट आपकी बीस पोस्टें आपको इसमें देखने को मिलेंगी। इसके बाद जो है आपका जो डेंटल टेक्नीशियन की पोस्ट रहेगी उसमें आपकी चार वैकेंसी रहेगी, जिसमें कि आपके पास जो है एक्सपीरियंस भी जो है आपका इसमें होना चाहिए। साथ में आपका टेक्निकल ऑफिसर जो कि आपकी पोस्ट रहेगी चार, जिसमें कि आपका बीएससी मांगा गया है, ठीक है। तो बीएससी आपका होना चाहिए ऑप्थेल्मिक टेक्निक से। इसके बाद जो नेक्स्ट पोस्ट रहेगी, इसके बाद जो पोस्ट आपकी रहेगी वो आपकी लैब अटेंडेंट की पोस्ट रहेगी ग्रेड टू की। एज लिमिट आप देख सकते हैं एटीन से लेके ट्वेंटी सेवन ईयर्स तक आपकी रहेगी, जिसमें कि क्वालिफिकेशन आपकी ट्वेल्थ होनी चाहिए या फिर diploma in medical lab technology, ठीक है। तो ये आपकी होना चाहिए। साथ में इसमें जो आपका दो साल का एक्सपीरियंस जो है मांगा गया है, ठीक है। तो रिवलेंट जो फील्ड रहेगा उसका आपका रहने वाला है, लेकिन इसमें जो पोस्टें हैं वो काफ़ी अच्छी रहने वाली है। फोर्टी वन पोस्ट आपकी रहेंगी। जनरल की बाईस पोस्ट है, ओबीसी की दस पोस्ट है, एससी की छः पोस्टें और एसटी की तीन पोस्टें रहेंगी, ठीक है। तो लैब अटेंडेंट ग्रेड टू की ये वैकेंसी रहेगी। इसके बाद जो आपका लोअर डिवीज़न क्लर्क की जो है आपकी वैकेंसी रहेगी, जिसमें कि बत्तीस पोस्टें रहेंगी, जिसमें आपका क्वालिफिकेशन बारह पास मांगा गया है। साथ में इसमें जो आपका टाइपिंग टेस्ट भी रहेगा। साथ में आपका जो है मेडिकल रिकॉर्ड टेक्नीशियन जो आपकी पोस्ट रहेगी, इसमें भी आपका सेम रहेगा, या या फिर आपका बैचलर डिग्री होनी चाहिए मेडिकल रिकॉर्ड में, या फिर आपका ट्वेल्थ साइंस स्ट्रीम से होना चाहिए और छः महीने का आपका डिप्लोमा या डिग्री सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए मेडिकल रिकॉर्ड के साथ में। साथ में आपको जो है टाइपिंग टेस्ट भी आपका इसमें रहेगा। टोटल पोस्ट आपकी थर्टी एट पोस्ट है इसमें रहेंगी। इसके बाद मॉड्यूलर की जो पोस्ट रहेगी चौदह पोस्ट है इसमें आपको देखने को मिलेंगी, जो कि आर्ट्स फील्ड से रहेंगी। इसके बाद आप Pharmacist की जो वैकेंसी आपकी रहेगी इसमें आपकी एज लिमिट 21 से 27 साल रहेगी, जिसमें कि 27 वैकेंसी इसमें आपको Pharmacist की दिखेगी। साथ में जो आपका डिप्लोमा इन फार्मेसी होना चाहिए, रजिस्टर्ड Pharmacist होनी चाहिए और एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए मैन्युफैक्चरिंग का, स्टोरिंग का, टेस्टिंग का, ट्रांसफ्यूजन का और रेपुटेड हॉस्पिटल जो है आपका या इंडस्ट्री में आपने जो है काम किया होना चाहिए। ठीक है, तो Pharmacist की आप देख सकते हैं वैकेंसी किस तरीके से रहेगी। stenographer की जो आपकी पोस्ट रहेगी, जिसमें कि आपका ट्वेल्थ पास आपको होनी चाहिए मिनिमम, जो कि टोटल वैकेंसी थर्टी फोर वैकेंसी इसमें रहेगी। इसमें आपका टाइपिंग टेस्ट भी रहेगा। ठीक है, अपर डिवीज़न क्लर्क में जो आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए और साथ में कंप्यूटर की नॉलेज होना ज़रूरी रहेगा। इसके बाद अकाउंट ऑफिसर की वैकेंसी रहेगी, जिसमें कि आपका अकाउंट से रिलेटेड रहेगा। साथ में स्टाफ नर्सिंग ऑफिसर की जो है इसमें वैकेंसी भी जो आपको देखने को मिलेगी, जिसमें जो क्वालिफिकेशन है वो आपका सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट से जो आपका होना चाहिए, जिसमें कि आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी रहेगा। मतलब आपने सर्विस की होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें जो है, जो मतलब पहले से गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं उन्हीं के लिए ये पोस्टें रहेंगी। इसके बाद है असिस्टेंट जो आपका नर्सिंग सुपरिटेंडेंट है, इसमें भी सेम प्रोसीजर रहेगा कि आपने जो है पहले कहीं मतलब असिस्टेंट रहे हों नर्सिंग सुपरिटेंडेंट में पाँच साल के लिए। ठीक है, तो ये चीज़ें रहेंगी। इसके बाद है रजिस्टर की, रजिस्ट्रार की senior procurement cum store officer की पोस्ट रहेगी। ठीक है, तो अब बात कर लेते हैं जो आपकी चीफ मेडिकल ऑफिसर है, तो इसमें भी आपका सेम प्रोसेस रहेगा। तो ये जो वैकेंसी आपने देखी होगी ये पहले भी आई थी 2017 में, तो इनको जो है रीओपन किया गया है। तो 2017 के बाद ये रीओपन हुए हैं। जिसने पहले फॉर्म भरा था तो उनको फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं है, जिनने पहले फ़ीस जमा करी थी अब उनको फ़ीस जमा करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, जो नए कैंडिडेट्स हैं उन्हीं के लिए ये रहेगा। ये जो है आपकी पुरानी वैकेंसी रहेगी जो कि 2017 में जो है आई थी। इसमें जो है दोबारा से इसमें आप देख सकते हैं किस तरीके से अगर आप करेक्शन करना चाहते हैं, लास्ट डेट आप देख सकते हैं किस तरीके से रहेगी। फ़ीस इसमें तीन हज़ार दो हज़ार रहेगी ग्रुप बी और ग्रुप सी के लिए, और physical handicap S C S T candidates के लिए हज़ार रुपये जो है इसमें फ़ीस रहेगी। अब बात कर लेते हैं जो इसका एग्जामिनेशन रहने वाला है वो किस तरीके से रहेगा। तो एग्ज़ाम जो प्रोसीजर रहेगा वो आपका मार्च या अप्रैल के मिड में जो है ऑर्गेनाइज़ कराया जाएगा। जो कि आपका एडमिट कार्ड है वो जल्दी आपको नोटिफिकेशन के तौर पर आपको बता दिया जाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें रहेंगी। कोई भी अपडेट मिलता है सबसे पहले आपको प्रोवाइड करा देंगे। और चैनल के साथ ज़रूर बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सिलेबस की वीडियो आपको जल्द से जल्द हम प्रोवाइड कराएंगे। इस पूरे नोटिफिकेशन को आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा और अगर आप ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो आप लोग इस वेबसाइट में भी जो है विजिट कर सकते हैं। यहाँ से आपको पूरी जो है डिटेल जानकारी मिल जाएगी। कोई भी लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए आप लोग हमसे टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं। साथ में इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हम जल्द से जल्द आपको प्रोवाइड कराएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।